एक व्यक्ति गया था अपने ससुर के अंतिम संसकार में और वहीं पर ठहर जाता है और जब रात को सब लोग हार कर ठक कर सो जाते हैं तो वह अपने साले की पत्नी के साथ संबंद बनाने लगता है उसके बाद उसका साला जग जाता है उन दोनों को नगन हालत में देख लेता और फिर होता है यहां पर मौत का तांडव सुरू आखिर ऐसा क्या होता है दोस्तों जो यहां पर एक की मौत हो जाती है इस घटना की पूरी सचाई जानने के लिए आप हमारे वीडियो कुवंत्र तक जरूर देखेगा नमस्कार मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरची बाचेनन में आपका स्वागत है दोस्तों यह घटना है उत्तर प्रदेश के गौंडा जिले के एक छोटे से गाउं की जहां पर मिस्री लाल नाम का एक व्यक्ति रहा करता है जिसकी उमर 26 साल है उसकी साधी हो चुकी है उसके सास का फौन आता है और सास फौन पर दूसरी तरफ से रो रही थी कह रही थी बेटा तु यहाँ पर आजा बेटी को लेकर तुमारे ससुर की मौत हो गई है उसका अन्तिम संस्कार करना है क्योंकि तुमारा साला तो कमाने के लिए बाहर रहा करता है वह तो बाहर है और घर करता है क्योंकि उसका साला बाहर विदेश कमाने के लिए गया हुआ था और वह कई-कई महीनों में घर पर आया करता था और अभी भी उसे आने में कम से कम 2-3 दिन तो लगी जाते वह इतनी दूर था तो दोस्तों बिस्रीलाल अपने ससुर का अंतिम संस्कार कर देता है उसके बाद साम होती है साम को सभी लोग ठक जाते हैं और ठक हार कर सो जाते हैं उसके बाद क्या होता रात होती है तो उसके साले की जो पत्नी होती है वह उसके कमरे में आती है और उसके पास बैठकर जोड-जोड से रोने लगती है कि हम किस तरह से जीएंगे हमारा तो पता यहा जैसे ही एक पुरुस का स्पर्स होता है तो उसकी काम वासना जग जाती है क्योंकि वह बहुत महीनों से बिना पती के अपने घर पर रह रही होती है तभी दोस्तों वह गले लग जाती है अपने जी जाके और गले लगने के बाद क्या होता दोस्तों दोनों एक दूसरे के गले मिलने लगते हैं और थोड़ी देर में दोनों एक दूसरे के कपड़े उतार कर एक दूसरे के साथ उसी चार पाई पर सम्मन बनाने लगते हैं थोड़ी देर सम्मन बनाने के बाद फिर दुबारा से सम्मन्द बनाये जाते हैं और इसी तरह से रात पर दोनों एक दूसरे के साथ सम्मन्द बनाते हैं और जैसी सुबह होती है सुबह पांच वजे वह औरत अपने जीजा के विस्तर से उठकर के अपनी कमने में चली जाती है और दोस्तों इसी तरह से वह रात गुजर जाती है दूसरा दिन होता है दूसरे दिन भी वह औरत अपने कमने से उठकर अपने जी जाके पलंग पर पहुँच जाती है और रात पर उसके साथ सम्मन बनाती है अब तीसरे दिन जो मिस्री लाल होता उसका साला जो विदेश में कमाने गया था उस औरत का पती वह वापस आ जाता है और आकर वह बहुत ही गमगीन था अपने पिता की मित्यू का उससे बहुत जादा सोक था तो वह अपनी पत्नी के साथ सम्मन नहीं बना रहा था रात में वह अलग से सो जाता है जैसे रात होती है रात को 12 वजे उसकी पत्नी अपने बैड पर नहीं होती है उट करके वह मिस्री लाल के पास चली जाती है उसके साथ सम्मन बनाने लगती है रात को जैसे ही मिस्री लाल के जो साला होता उसको पिसाब लगती है तो उसकी आँखे ख जहां कर देखता है तो उसकी पत्नी और उसका जीजा नगनवस्ता में बैड के उपर संबन बना रहे थे। जाती है तरब तरब का दोस्तों उस सोर सरावे को सुनकर मिस्री लाल की सास और मिस्री लाल की पत्नी भी उस कमरे में आ जाती है और देखती है कि वहां पर मिस्री लाल का साला मरा हुआ पड़ा है वो सारे लोग रोने लगते हैं और दोस्तों मिस्री लाल वहां से भागता न अंतिम संसकार किया जाता है यानि कि एक ही गर में दो अंतिम संसकार दो लासें उठती है तो दोस्तो ऐसी ऐसी नादानिया भी कर देते हैं लोग मिस्रिलाल को क्या पढ़ी थी वहाँ पर ऐसा किर्थ्य करने की और वहाँ पर जो उसने अपने साले को ही जान से मार दिया ऐसी ऐसी घटनाएं भी समाज के अंदर हो जाती है तभी कहा जाता है औरत को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना चाहिए और दूसरी बात औरत को किसी दूसरे मर्द के साथ कही भी नहीं भेजना चाहिए यह हमारे बूरे वड़ों ने बिलकुश सटीक और सही अनुमान लगा कर यह बाते कहीं है उन्होंने अनुभव किया है तब ही यह बाते कहीं है इसी से समाज और घर चलता है अच्छी तरह से तो दोस्तों आप क्या कहना चाते हैं आप किसकी गलती है मिस्रीलाल ने सही किया गलत किया या पर जो उसके साले की पत्री थी वह सही कर रही थी उसका पती तो नहीं था छेचे महीने आता नहीं था तो उसने क्या गलत कर दिया था या पर यह कोई गलती नहीं थी ऐसा कर भी लिया जाता है आप जो भी कुछ कहना चाहते हैं आप अपने गाय कमेंट बोक्स में लिख सकते हैं अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको सेर जरूर कर दिया करें हम आपके बहुत-बहुत आभारी रहेंगे अगला प्रोग्राम में वह जल्दी फिर से ल कर दो बाराता वीडियो एया कर दो महाया का वीटरा जह हैं और वीडिया क्ड़ कर